नमस्कार साथियों मैं हूँ अभिनों कुषान शूपांडे और आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से अभिप्षा की पूरी टीम की तरफ से हमारी चर्चा का क्या विशाय है आईए हम बाते करते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि कक्षा बारवी की भौत चल रहा है अभिप्षा के और से यह प्रयास किया गया है और यदि आप हमारे अप्लिकेशन में आते हैं तो आपको एक्जाम से मिशन 2023 के नाम से अलग सेग्मेंट मिल जाएगा जहां पर आपको हमारी सारी वीडियो प्राप्त हो जाएंगी तो आईए चलते हैं हम पूर परिक्षाओं में पूछाए गया प्रश्णो पराधारित पूरा का पूरा प्रोग्राम है यहां पर जो है हम हर उस महत्वपून प्रश्ण के बारे में बात करते हैं जिसकी सम्हावना आपके एक्जाम में आने की आलरेडी है या जिन्हें हम पहले भी अपने रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि आपको मिलेंगे इसी तरीके के रेगलर अपडेट्स चलिए हम बात करते हैं कि सबसे पहला क्वेस्टन हम से पूछा गया था दो हजार बाइस में जो है लेंज का नियम यह प्रश्ण क्या है पूछा गया था तो अभी किसी चुमबकी से बद्ध विद्धूट्फलक्स में परिवर्वतन होता है तो फल छूरूप कुंडली में विद्धुधारा उत्रण होती है तो आप जो है हम लोग ने विद्दूद्ध फ्लक्स में परिवर्तन की दर d by dt is proportional to i तो विद्दूद्धारा उत्पन होती है और उत्पन विद्दूद्धारा की दिशा इस प्रकार होती है कि यहाँ फ्लक्स में होते परिवर्तन का विरोध कर सके इसी को lens का नियम कहते हैं फिर से यदि किसी कुंडली से बध चुंबकी फ्लक्स के मान में परिवर्तन होता है तो परिवर्तन का विरोध करने के लिए विद्द्धारा उत्पन होती है और इसकी दिशा इस प्रकार होती है ताकि वहाँ विद्द्धारा के चुंबकी फ्लक्स के मान में परिवर्तन का विरोध कर सके यह हम लोगों ने चुंबकी फ्लक्स की लेंज के नियम जो है हम लोगों ने देख लिया अब हमारा अगला प्रशन क्या है हमारा अगला प्रशन है विद्धु चुंबकी प्रेरंट क्या होता है थीक है तो विद्धू चुंबकी प्रेयरंट क्या होता है यह प्रस्ट ने 2019 में पूछा गया था और इसके अलावा जो है विद्धू चुंबकी प्रेयरंट से जुड़े हुए दोसे धानतों के बारे में 2022 किसे कहते हैं? पहला सवाल यही है तो भी हम के जानते हैं कि किसी भी कुंडली में फ्लक्स के मान में परिवर्तन की दर यहां विद्दुत वाहक वाल याने की इमफ के अनुक्रमानुपाती है ठीक है तो यहां पर जो है हम लोगों को यह समझ में आ गया इस घटना को जो है हम कहते हैं विद्दुत चुंब के प्रेरण यदि किसी कुंडली के प्रतिबद चुंब के फ्लक्स के मान में परिवर्तन किया जाए तो कुंडली में विद्धुत विभाव उत्पन हो जाता है जिसे हम विद्धुत चुम्ब की प्रेरण कहते हैं अब फराडे का जो नियम है विद्धुत चुम्ब की प्रेरण के नियम जो है विद्धुत वहाग के बल के लिए सूत्र पतिपादित कीजिए तो फेराडे का नियम क्या कहता है फेराडे का नियम कहता है कि ये जो उपलब्ध विद्दुत वाहगबल है ये जो प्रेरण के द्वारा उत्पन विद्दुत वाहगबल है यहां किन बातों पर निर्भर करता है पहला है कि चुम्बके फ्लक्स के मान में परिवर्तन की दर के उपर नर्भर करता है और इस प्रकार से जितनी तेजी से चुम्बके फ्लक्स परिवर्तित होगा उतना ज्यादा जो है यहां पर चुम्बके फ्लक्स उत्पन होगा और यहाँ पर जब पूछा जा रहा है कि फराइडे के विद्दुत चुम्ब के फ्लक्स का प्रिवर्टन को का विरोध कर सके तो 2022 में ये प्रशन पूछा गया था अब हम बढ़ेंगे अपने अगले प्रशन की ओर यहाँ पर जा देख़ें कि समझाई है कि Snay का उर्जा का नयम स्रशन के नयम के अनुकूल है अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पर उर्जा के स्रशन के नयम की बात कैसे आती है यहां देखिए हम लोगों ने थराडे के नियम के बाद में लेंज के इस प्रयोग को देखा और यहां पर यह एक धारा है और यह एक समान चुम्ब की छेतर में रखी गई है यहां चुम्ब की छेतर को हम लोगों ने इस प्रकार से दिखाया है अब जो है हम क्या करते हैं कि यहाँ पर यदि हम flux के मानने परिवर्तन करने का प्रयास करें तो वो किस पकार से होगा हम लोगों ने देखा किया एक समाचुम्ब की छेत्र है हम लोगों ने सबसे पहले यहाँ पर एक तार रख दिया जिसका नाम हम लोगों ने ए भी रख देते हैं अब यदि इस तार पर बाहर रूप से बल लगाया जाए तो इसमें विस्थापन हम उत्पन न करेंगे और यदि यह विस्थापन डी है तो कुन मिला के छेतर फल में जो कमी आएगी उसके कारण फलक्स में परिवर्टन होगा तो D5 by DT और इसके लिए जो है हम लोगों को मतलब यहाँ पर क्या सूत्र मिलता है तो D5 by DT और यह जो है यहाँ पर किये गया कारे भाई यहाँ पर बल लगा रहे है और बल के साथ साथ विस्थापन भी हो रहा है तो यहां पर जो है यह जो उर्जा है वहां यांत्रिक उर्जा है जो के विद्धूत उर्जा में परिवर्टित हो रही है तो यहां पर जो है जो हमको सूत्र मिलता है एफ एफ एल वी एफ बी वी तो यहां पर हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर कुल मिला के उत्पन ऊर्जा चुम्ब की ऊर्जा असल में बाहर रूप से किये गए यांतरिक कारे के बराबर होती है और इसके कारण यहाँ पर ऊर्जा के संब्रक्षन का नियम जो है वह सही साविस होता है प्रशन 2013 का था और इसको जो है दोबारा भी आपसे पूछा जा सकता है कि उर्जा का संब्रक्षन नियम किस प्रकार से लेंज के नियम के अनुकूल है तो मुझे उमीद है कि आपको यह चीजें समझ में आई होंगी आगे हम बात करते हैं कि सुवप प्रेरण का अर्थ समझाईए और एक ऐसे प्रयोग का वोणन कीजिए जिसे सुवप प्रेरण का प्रभाव प्रदस्चित हो देखें क्या होता है 2011 का प्रशन है और 2014 का भी प्रशन है यहां पर सुवप प्रेरण के बारे में बता दूँ पहले मैं आपको यदि किसी कुंडली में प्रवाहित विद्द्धरा के मान में परिवर्तन किया जाए मतलब यहां पर आई बन के मान में परिवर्तन करते हैं इस परिवर्तन के फल सरुप यहां पर चुम्ब की बल रिखाओं के मान में परिवर्तन हो जाएगा इस परिवर्तन के कारण इस कुंडली से गुजरने वाले चुम्ब की बल रिखाओं के संख्या बदलेगी और यहां पर फलक्स में परिवर्तन होगा हमको पता है कि फ्लक्स में परिवर्तन की दर जो है वह विद्धु धारा के परिवर्तन की दर के बराबर होती है और यहां पर हम लोग बोल सकते हैं कि D5 is proportional to D I या फिर हम बोल सकते हैं 5 is proportional to L I यहां पर यदि चक्करों के संख्या हो जादा तो जो है इसमें परिवर्तन आता है लेकिन यहां पर जो है यह जो अनुपातिक नियतांक लगाया गया है यह अनुपातिक नियतांक जो है सोव प्रिरकत तो कहलाता है और यह किस प्रकार से कारे करता है कि यदि किसी कुंडली के में प्रवाहित धारा के मान में परिवर्तन की जाए तो परिवर्तन के फल सरूप चुम्बकी छेतर में परिवर्तन होता है और फल सरूप चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन होता है जिसका विरोध करने के लिए क इस प्रयोग को दिखाने के लिए हम लोगों ने क्या किया हम लोगों ने कुंडली दहरा को सब्सक्राइब ओड्या फिर्ट अब्सक्राइब क्या होगा जब यहां पर यहां पर चुम्ब की ऊर्जा इकठी हो जाती है इसलिए यहाँ पर भीरे धीरे जल रहा होगा लेकिन जैसे ही हम इस परिपत का बटन बंद करते हैं ही इस कुंडली में तेजी से चुम्ब की फलक्स के मानवे परिवर्टन होता है और इस परिवर्तन का विरोध करने के लिए विपृत दिसा में जो धारा प्रवाहित होती है उसके कारण ये बल्ब जो है एक बार तेजी से चमकता है और फिर बुझ जाता है तो इस प्रयोग के द्वारा जो है हम देख पाते हैं किस प्रकार से स्वाप प्रेरण काम करता है तो आश्चा करता हूँ कि आपको ये सारी चीजे समझ में आ रही होंगी हम इसी सिलसिले में अगले वीडियो में भी पूर के प्रश्ण पत्रों की चर्चा करते रहेंगे जुड़े रहे हमारे साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज हन्यवाद